भाजपानेता मोनालिसल लक्रा और विशाल बालमिकी ने कहा कि ओक्सेजन सिलेंडर के चोरी से बरनाम हुआ हजारी बाग मेडिकल कॉलेज अस्पताल हजारी बाग के मेडिकल कॉलेज अस्पताल में ओक्सेजन सिलेंडर चोरी का मामला उजागर होने से इसकी साख को बट्टा लगा है इस मामले में भाजपानेता मुनालिसल लकला और विसाल बालमिकी ने कई कम्भीत आरूप लगाए हैं इस तरह की घटना पर दोनों ने कहा कि इस घटना में ना सिर्फ हजारी बाग की छवी धुमिल की है बलकि चिकित्सा जैसे पुनितकार के साख पर भी बट्टा लगाया है ऐसे में दोसी को बक्सा नहीं जाना चाहिए